सब्सक्राइबर कैसे बढ़ते हैं? सही कहा ना, सबसे बड़ा क्वेश्चन दोस्तों यही है कि सब्सक्राइबर कैसे बढ़ते हैं। अब सब्सक्राइबर कोई पेड़ में तो लगे नहीं कि ऐसे सब्सक्राइबर बढ़ जाएंगे। सब्सक्राइबर तब बढ़ेंगे जब आपके चैनल पे व्यूज आएंगे, वीडियो पे व्यूज आएंगे, तभी सब्सक्राइबर बढ़ेंगे भाई, सिंपल सी बात है, ठीक है। अब व्यूज कैसे आएंगे भाई, ये भी एक क्वेश्चन है कि व्यूज कैसे आएंगे। व्यूज तब आएंगे जब भैया यूट्यूब आपकी वीडियो का इंप्रेशन लोगों के सामने भेजेगा, ब्राउज फीचर में डालेगा, इंप्रेशन सजेस्ट करेगा। अब यूट्यूब हमारे वीडियो को ब्राउज फीचर में डालेगा, ठीक है, तब कैसे डालेगा भाई? भाई ब्राउज फीचर या सजेशन में क्यों आएगी? क्योंकि आपके वीडियो की परफॉर्मेंस अच्छी होगी भाई, ऑडियंस रिटेंशन अच्छा होगा, टाइटल अच्छा होगा, आपने मैच करके डाला होगा, तो उसी वीडियो के रिकमेंडेशन या फिर ब्राउज फीचर में जो उस टाइप के चैनल देखते होंगे वहां पर वो सजेस्ट करेगा। अब वहां पर चलिए ठीक है, इंप्रेशन भी भेज दिया यूट्यूब ने। अब भाई सबसे लास्ट क्वेश्चन कि भाई अब उसमें क्लिक कौन करेगा? क्लिक कौन करेगा? वो कौन करेगा? ऑडियंस करेगी, लोग करेंगे जिनके सामने वीडियो जाएगा। अब वहां पर वो आपकी वीडियो पे क्लिक क्यों करेंगे? सबसे बड़ा क्वेश्चन भाई, आपके वीडियो में ऐसा क्या है वो आपकी वीडियो को क्लिक करेंगे? भाई ऐसे थोड़ी ना वीडियो के, वो तो पहला तो ऑप्शन ही है कि ना कि वीडियो में पहले से बिना क्लिक किए वो अंदर तो आ नहीं जाएगा, आपने क्या बताया वीडियो में तो देख नहीं लेगा। तो अब वो आपके वीडियो में क्लिक क्यों करेंगे? क्लिक तब करेंगे जब आपका थंबनेल अच्छा होगा, आपका टाइटल अच्छा होगा। गाइस समझ गए? आखिर मैं आज आपको क्या बताने वाला हूं कि जो थंबनेल होता है ये मोस्ट इंपॉर्टेंट होता है हमारे यूट्यूब चैनल को ग्रो कराने में। गाइस देखिए, मैं ज्यादा बड़ी बात नहीं करूंगा गाइस, मैं आपको बता देता हूं कि आखिर जितने भी सब्सक्राइबर्स, वॉच टाइम, आपके व्यूज, ये सभी डिपेंड करते हैं आपके थंबनेल पर। सबसे पहले आपका फोकस थंबनेल होगा, ठीक है। अब जब तक देखिए कुछ भी आप वीडियो कितना भी अच्छा बना लो भाई, अंदर आपने बहुत अच्छी जानकारी दे ली, बहुत अच्छे से सूट बूट करके बैठे हो, कैमरा बहुत अच्छा है, सेटअप बहुत, बैकग्राउंड अच्छा है, चलिए बहुत अच्छी, गुड, आपका वीडियो बहुत अच्छा है, एचडी क्वालिटी में आपका आपने वीडियो बना लिया अच्छी लोकेशन पे जाके, लेकिन भाई ने आपने थंबनेल में हक दिया, थंबनेल आपने अच्छा नहीं बनाया। मान लीजिए आपके वीडियो यूट्यूब रिकमेंड कर दिया, भैया आपका वॉच टाइम भी अच्छा आ गया, चलिए मान लीजिए आपने शेयर कर दिया अपने दोस्तों तक, यारों तक, अपने फ्रेंडों में, तो वहां से थोड़ा बहुत व्यूज मिल गया आपको, ठीक है, थोड़ा बहुत ऑडियंस अटेंशन मिल गया, तो आपका वीडियो यूट्यूब ने क्या किया, पचास सौ लोगों तक जो उसी टाइप के चैनल देखते हैं वहां पर उसने रिकमेंड कर दिया, उसने सजेस्ट कर दिया, ब्राउज फीचर में डाल दिया। अब वहां पर वो आपके वीडियो में क्यों क्लिक करेंगे भाई, ऑडियंस क्यों क्लिक करेगी? वहां पर आपका वीडियो तो पहले देखेगी नहीं, पहले क्या देखेगी आपका थंबनेल, क्या थंबनेल और आपका टाइटल, ठीक है। देखो लोग थंबनेल भी देखते हैं, टाइटल भी देखते हैं, थंबनेल भी देख के आ सकते हैं, टाइटल भी पढ़ सकते हैं, लेकिन तो टाइटल और थंबनेल मेन हो जाता है सबसे पहले थंबनेल, ठीक है। टाइटल तो आपका वीडियो के रिकमेंडेशन में, ब्राउज फीचर रिकमेंडेशन में लाने में हेल्प करता है, लेकिन थंबनेल जो होता है ये होता है व्यूज लाने का, सब्सक्राइबर बढ़ाने का तरीका दोस्तों, बात समझ गए? तब जाके ऑडियंस आपके वीडियो पे क्लिक करेगी। जब तक आपका थंबनेल अच्छा नहीं होगा गाइस, तो वही आज मैं आपको बताने वाला हूं कि आखिर आपको thumbnail कैसे बनाना है। ये आज मैं आपको बताऊंगा आखिर मैं अपने thumbnail कैसे बनाता हूं। काफी सारे लोग पूछते हैं भैया आप कैसे बनाते हो थंबनेल, अब थंबनेल कैसे बनेगा, ये भी बड़ा क्वेश्चन है। भाई ये तो मोबाइल से बनेगा, जैसे मैं मोबाइल से बनाता हूं, मैं मोबाइल से बनाता हूं। अब मोबाइल से तो बनाते हैं, कौन से ऐप से बनता है भाई? वो बनता है Pixellab App, Canva, ये भी काफी सारे ऐप से जिनसे आप सीख सकते हो थंबनेल बनाना। अब आखिर ये ऐप कैसे चलाएंगे आप, ये भी बड़ा क्वेश्चन है, आपको आता नहीं, आप नए यूट्यूबर हो, यूट्यूब पर काम कर रहे हो, लेकिन आपको थंबनेल बनाना नहीं आता। तो गाइस आज मैं आपको यही सब बताने वाला हूं कि आखिर जो मेन हमारा पर्पज होता है पहले थंबनेल। अगर आपने थंबनेल बनाना नहीं सीखा, वीडियो आप कितनी भी अच्छी बना लो, आपके वीडियो पे ऑडियंस क्लिक नहीं करेगी भाई। आप कितनी भी अच्छी अंदर दुकान में अंदर कितना भी मिठाइयां कितनी भी अच्छी रख लो, कितना भी वीआईपी मिठाई आप बेच लो, लेकिन अगर आपके आगे का फोकस अच्छा नहीं हुआ ना, तो लोग दूर से ही भग जाते हैं। ये आपने गौर किया, आप भी कभी मार्केट में जाते होंगे ना किसी रेस्टोरेंट वगैरह ढाबा में, तो ढाबा ढाबा भले ढाबे का खाना अच्छा है, लेकिन अगर रेस्टोरेंट बगल में है, अच्छे से सजाया, लाइटिंग वगैरह लगाया ना अच्छे से, तो भाई वहां पर लड़की वड़की खड़ी कर दिया ना, तो सबसे पहले कहोगे यार ढाबे नहीं यार ये रेस्टोरेंट चलते हैं, देखो कितना अच्छे से सजाया है, बात समझ गए। ठीक इसी प्रकार आपका वीडियो का थंबनेल होता है गाइस। अब थंबनेल कैसे बनता है? थंबनेल ऐसे नहीं बन जाता गाइस, ठीक है। आप ऐसे नहीं कि कोई भी, आप ये जानते हैं ये पिक्सल ऐप, मैं इसी ऐप से बनाता हूं थंबनेल, ठीक है, मैं इसी ऐप से बनाता हूं, कुछ भी नहीं करता हूं, लेकिन इसमें क्या करता हूं, थोड़ा दिमाग लगाता हूं, ठीक है। अब थंबनेल बनाने में आपको सारी चीजें मैटर कर जाती हैं गाइस। मेरी बात को बिल्कुल नोट डाउन कर लेना, मैं कह रहा हूं आपको, ठीक है, क्योंकि बहुत बड़ी चीज बताने वाला हूं जो मैं करता हूं, ठीक है। देखो दोस्तों, थंबनेल आपने वीडियो में क्या बनाया है, आप लोगों को क्या बता रहे हो, ठीक है। सबसे पहले यह मैटर कर जाता है कि आपने लोगों को क्या बताया, जानकारी क्या दी है, आपने ब्लॉगिंग चैनल है, कुकिंग का, कैसा भी है, ठीक है। अब वहां पर अगर आप इमेज लगाते हैं, थंबनेल बनाते हैं, तो वहां पर आपको रिप्रेजेंट करना होता है। आखिर आपको डायरेक्ट आप चीजें दिखा नहीं सकते। देखो थंबनेल जो होता है फर्स्ट इंप्रेशन होता है। अगर आपने पहला इंप्रेशन ही अपना गलत कर दिया, मान लीजिए आप कहीं इंटरव्यू में जाते हैं, अगर आपने वहां पर फटी चीजें कपड़े पहन के चले गए, तो भाई वहां पर पहला इंप्रेशन आपका खराब हो जाएगा, सामने वाला आपको कभी भी एक्सेप्ट नहीं करेगा, आपको रिजेक्ट कर देगा। ठीक इसी प्रकार अगर आपका थंबनेल अच्छा नहीं हुआ तो लोग आपके वीडियो को स्क्रॉल कर देंगे, ऐसे करके स्क्रॉल कर देंगे, फिर आपका वीडियो कौन देखेगा? कोई नहीं देखेगा। यूट्यूब को लगेगा कि भैया मैंने 150 लोगों को आपका इंप्रेशन भेजा है और वहां पर लोगों ने क्लिक ही नहीं किया, क्योंकि आपका थंबनेल अच्छा नहीं है, ठीक है। अब देखिए, ये नहीं कि यारों और रिश्तेदारों में आपने भेज दिया वीडियो, वहां से लोग क्लिक कर देंगे, वो तो भैया देख लिया आपके फोर्स करने पे, शेयर करने पे, वहां से तो व्यूज आ गए, आपको इंप्रेशन भी बहुत अच्छा दिख रहा है, क्योंकि नया चैनल जब होता है तो इंप्रेशन भी बहुत ज्यादा हाई होता है।
कभी 15 हो जाता है, कभी 10 हो जाता है। तो आप बोलोगे कि मेरा तो इंप्रेशन बहुत अच्छा है, लेकिन नहीं गाइस, रियलिटी यहां होती है कि जब आपका वीडियो नई ऑडियंस के पास यूट्यूब रिकमेंड करता है, नई ऑडियंस के पास ब्राउज फीचर में डालता है, सजेस्ट करता है, आखिर वहां पर रियलिटी पता चलती है कि आखिर वो ऑडियंस आपकी नई ऑडियंस जो है, जिन्होंने आपकी वीडियो अभी तक नहीं देखी है, लेकिन उनको आप कब तक, कितना हद तक आपने अट्रैक्ट कर रहे हो अपने थंबनेल से, ठीक है। आपके रिश्तेदार दोस्त वगैरह तो आपके देख लेंगे, जो सब्सक्राइबर्स हैं वो तो देख ही लेंगे आपके वीडियो, लेकिन जो नई ऑडियंस है वो आपके वीडियो तक कब तक आएगी, ये चीजें मैंने भी किया गाइस, ठीक है। चैनल पे अपने थंबनेल को क्लिकबेट बनाने की कोशिश करिए। अब क्लिकबेट ये नहीं कि आपने वीडियो में कुछ और बताया, आपने थंबनेल कुछ और, थोड़ा सा आपको उसी से मैच करना है। अब डायरेक्ट चीजें आप लिख नहीं देनी, जैसे कि मैंने एक थंबनेल बनाया है आज, मैं आपको बताऊंगा कैसे बनाया जाता है, ठीक है। अब डायरेक्ट आपको चीजें लिख नहीं देनी है, आपको सस्पेंस क्रिएट करना है, ठीक है। डायरेक्ट आप चीजें लिख नहीं सकते हैं, लिख देंगे तो भाई पहले से समझ जाएगा, अगर उसने वीडियो देखी भी होगी पहले किसी की तो वो उसको स्किप कर देगा, ये तो मैं जानता हूं, पहले भी देख चुका हूं। लेकिन आपको उस ऑडियंस को, उसी वीडियो को भले उसने पहले देख लिए, लेकिन आपको उस पर क्लिक कराना है। क्लिक कराना है तो आपको थोड़ा सा सस्पेंस क्रिएट करना पड़ेगा, सोचना पड़ेगा। देखिए गाइस, वीडियो बनाने में जितना आप टाइम दे, देते हो बहुत अच्छी बात है, अच्छी से क्वालिटी सब कुछ है आपके वीडियो पे, लेकिन प्लीज मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि स्टार्टिंग में आप अपने थंबनेल पे फोकस जरूर करना। अगर आप अपना चैनल ग्रो कराना चाहते हैं तो थंबनेल पर फोकस जरूर करना, ये मैं आपको बता रहा हूं। और आप मेरे चैनल पे भी जाके देख सकते हैं। आप देखिए ये इंटरनेट है गाइस, यहां पर आप कैसे ग्रो होते हैं ये नहीं मैटर करता, आप कितनी जल्दी ऊपर जाते हैं ये मैटर करता है। आपका ये नहीं देखेगा कोई कि भैया आप क्या कैसे ग्रो हुआ है, ये नहीं कोई देखता है, आपकी सक्सेस देखता है। अरे भैया इतना चैनल वायरल हो गया भाई, इतनी जल्दी वाह कमाने लगा, बात समझ गए। तो आप, आपने क्या कैसे किया है वो तो भैया टेक्निक है, अब ये आपको भी अप्लाई करनी है, किसी कोई आपको बताएगा नहीं, मैं आपको फिर भी बता रहा हूं, फिर भी आपको सिखा रहा हूं, ठीक है। तो आपको ये चीजें करनी है। अब थंबनेल बनाने में आपको सोचना है, ऐसे नहीं कि कोई भी ऐसे हवा हवाई में बैठ गए, अरे अच्छा ये करना है ठीक है बना दिया भाई, ये हम बता रहे हैं, चलिए ठीक है फोटो डायरेक्ट लगा दिया हमने, कोई नहीं हम ब्लॉग बना रहे हैं सीधा लिख दिया। भाई ब्लॉग आप बना रहे हो, my first blog बना रहे हो, मुझे पता my first blog लिख दिया, अपनी फोटो लगा दी, हाथ जोड़ दिया, लेकिन एक्चुअली में लोग क्यों क्लिक करें हम? कुछ ऐसा सस्पेंस वर्ड डालिए ना, कुछ ऐसे स्टेटमेंट लिखिए, कुछ ऐसे आप डालिए जिससे कुछ स्टिकर्स लगाइए जिससे लोग अट्रैक्ट हो। आखिर भाई सब ये क्या है, question mark, question mark create करना पड़ेगा आपको, एक क्वेश्चन मार्क, सस्पेंस। और वो कैसे क्रिएट करना है वो मैं आपको बताता हूं, सोचाता हूं। सोचिए इस चीज को कि दिमाग से आपको सोचना है। अब कोई भी थंबनेल बनाने से पहले ये नहीं कि जल्दबाजी करनी है। मैं जो भी थंबनेल बनाता हूं पहले सोचता हूं बैठ के कि आखिर मैं इस जो टॉपिक है इसको मैं किस तरीके से रिप्रेजेंट कर सकता हूं, पिक्चर रिप्रेजेंटेशन।
जिसको कहते हैं पिक्चर रिप्रेजेंटेशन। दोस्तों कई सारी चीजें ऐसी होती हैं कि अगर आप एक स्टोरी है, मान लीजिए एक बुक है, ठीक है, एक पेपर है, पूरा स्टोरी लिखी हुई है, ठीक है, एक कहानी है, लेकिन अगर आप एक पिक्चर दिखा सकते हैं, ठीक है, आपको एक पिक्चर दिखा दी जाए, उसी स्टोरी की एक पूरी पिक्चर बना दी जाए, तो आप सिर्फ पिक्चर देख के जान जाए कि आखिर ये स्टोरी कैसी होगी। बात समझ गए? ठीक इसी प्रकार आपको पढ़ने की जरूरत नहीं पड़ेगी। इसी प्रकार आपको वीडियो में, वीडियो के ऊपर जो थंबनेल होता है वहां पर आपको पिक्चर रिप्रेजेंटेशन, वहां पर वर्ड आप कौन से डाल रहे हो, लाइन कौन सी लिख रहे हो, कैसे आप कलर फॉन्ट लगा रहे हो। अब ये नहीं कि भद्दा कलर लगा दिया, ब्लैक में बिल्कुल रेड लगा दिया, तो कैसे उभरेगा भाई, ठीक है, बात समझ गए। तो वही कलर सिलेक्शन करना, वर्ड लिखना और पिक्चर रिप्रेजेंटेशन कैसे किया जाता है वो मैं आपको बताऊंगा। आपको कुछ नहीं करना गाइस, जैसे मैं करता हूं वैसे आपको करना है। और थंबनेल बनाने के लिए जो भी मैं बता रहा हूं, ज्यादा चीजें नहीं, मैं ऐप यूज करता हूं पिक्सल लैब। अब इस एप्लीकेशन को आप डाउनलोड कर लेना, डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा। और जो भी चीजें मैं डाउनलोड करता हूं सारी मैं गूगल से डाउनलोड करता हूं, बस समझना। कोई भी पिक्चर को आप पीएनजी बनाना चाहते हैं तो रिमूव बीजी डॉट इन, इससे आप रिमोट डॉट बीजी, इस पे जाके आप तुरंत इस वेबसाइट से एक क्लिक में किसी की भी इमेज को आप पीएनजी में कन्वर्ट कर सकते हैं, अपनी भी पीएनजी बना सकते हैं। आपको इंटरनेट से यहां पर आप देख सकते हैं, आपको क्या करना है, बैकग्राउंड डाउनलोड कर लेना है, ठीक है। अब देखिए उसमें ऐप में तो है बैकग्राउंड, लेकिन आपको ऑलरेडी बाहर से बैकग्राउंड डाउनलोड कर लेना है, कुछ बैकग्राउंड वगैरह, कुछ स्टिकर वगैरह, सब्सक्राइबर वगैरह, ऐसे वगैरह, जो भी जैसा भी आपका थंबनेल है, ठीक है। अब वैसे आपको डाउनलोड कर लेना। चलिए अब मैं आपको मोबाइल स्क्रीन में बताता हूं कि आखिर मैं थंबनेल कैसे बनाता हूं और जो मैंने कल थंबनेल बनाया था वो मैंने कैसे बनाया था, सोचा क्या था, ठीक है, तो वो चीजें मैं आपको बताऊंगा और कैसे आप बनाएंगे ये सारी चीजें। ये मैटर जरूर करता है दोस्तों आपका थंबनेल। थंबनेल बहुत ज्यादा मोस्ट इंपॉर्टेंट होता है चैनल को ग्रो कराने में, मैंने आपको पहले भी बताया है और आज मैं आपको फिर से सिखा रहा हूं कि आखिर मैं थंबनेल कैसे बनाता हूं और सारी चीजें मैं आपको बताऊंगा, ठीक है। तो वीडियो थोड़ा लंबी हो सकती है लेकिन सीखने को बहुत कुछ मिलने वाला है गाइस। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। मैं हूं अंशु मौर्य। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना, चैनल पे नए हैं तो थोड़ा सा प्यार और सपोर्ट देके भाई के इस चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। चलिए शुरू करते हैं। तो चलिए गाइस मैं आपको बताता हूं कैसे मैं थंबनेल बनाता हूं और कैसे आप बना सकते हैं। दोस्तों मैं इस ऐप का यूज करता हूं पिक्सल लैब, ठीक है। ये है pixel lab, Pixellab application, ठीक है, पिक्चर एडिटर, ठीक है। तो इसको मैं डाउनलोड करता हूं, ठीक है, प्ले स्टोर से आपको मिल जाता है, आप देख सकते हैं। कुछ इस तरीके से मैंने थंबनेल बनाया हुआ, ठीक है। अब देखिए गाइस यहां पर ये थंबनेल कैसे बनाया गया है, ठीक है। यहां पर देख सकते हैं सारी ये इमेज अलग अलग लगी हुई है, ये बैकग्राउंड लगा हुआ, अगर मैं इसे यहां से डिलीट कर देता हूं, ये देखिए, तो ये बैकग्राउंड हट जाता है, ठीक है। ये देखिए यहां से अगर मैं इस बैकग्राउंड को डिलीट कर देता हूं तो आप खुद देख सकते हैं कि बैकग्राउंड हट चुका है, ठीक है। अब ये बैकग्राउंड मैंने कहां से डाउनलोड किया वो भी मैं आपको बता देता हूं। देखिए सारी चीजें यहीं पर मैं यहीं से एडिट करता हूं, यहीं से लगाता हूं, ठीक है। अब मैं इसे बैक चला जाता हूं, ये देखिए बैक गया तो ये सारी चीजें आ गई। अब देखिए यहां पर सारी ये पीएनजी इमेज है, ये देखिए मैं आपको दिखा देता हूं एक बार, ठीक है। अब आप कैसे थंबनेल बनाएंगे, कैसे आपको बनाना है वो मैं आपको बता देता हूं, ठीक है।
अब चलिए मैं पहले आपको इसे यहाँ से इस फाइल को, प्रोजेक्ट को मैं सेव करके दिखा देता हूँ, ठीक है। पहले मैं इसे सेव कर लेता हूँ, नहीं तो ये फिर चला जाएगा, ठीक है। चलिए मैं इसे सेव कर दिया हूँ, ठीक है। अब मैं आपको दिखाता हूँ कि कैसे मैं इस ऐप को यूज करता हूँ और कैसे आपको यूज करना है। जैसे आप ऐप यूज करेंगे, ठीक है, तो आपको क्या करना है, यहाँ पर जैसे ऐप ओपन करेंगे तो यहाँ पर नीचे जाना है, थ्री डॉट पे आपको क्लिक करना है, यहाँ पर ये वाले पे, ठीक है। इस पे क्लिक करने के बाद इमेज साइज पे जाना है और यहाँ पर थंबनेल का साइज होता है यूट्यूब थंबनेल, ये देखिए यहाँ पर क्लिक करना है, यहाँ पर आपको क्लिक कर देना, ऑटोमेटिक साइज आ जाता है, आपको कुछ नहीं करना है। अब देखिए यहाँ पर कलर का ऑप्शन है, अब यहाँ पर देखेंगे कलर, अब ये बैकग्राउंड कलर है, ये देखिए कलर बैकग्राउंड कलर है, जो बैकग्राउंड कलर आप रखना चाहते हैं, ठीक है। मान लीजिए ये कलर रखना चाहते हैं तो आप यहां से सिलेक्ट कर लेंगे, ठीक है, ठीक है, ये यहां से कलर सेलेक्ट कर लेंगे, ठीक है। अब और भी कलर चाहते हैं, ग्रेडियंट करना चाहते हैं, मिक्स कलर, ये देखिए कुछ इस तरीके से, तो ये भी कलर आप सेलेक्ट कर सकते हैं। तो ये तो आपके ऊपर डिपेंड करता है, ठीक है। तो यहां पर मैं कुछ इस तरीके से सेलेक्ट कर लेता हूं कलर। अब यहां पर मैं इसे एडिट कर दूं। अब मान लीजिए यहां पर आपको कोई इमेज लगानी है, पीएनजी इमेज लगानी है, अपनी इमेज लगानी है, तो यहां पर आपको क्लिक करके बीच वाले ऑप्शन इस पर क्लिक करना है और यहां से इंपोर्ट, इंपोर्ट पे जाना है और यहां से आपकी जो इमेज होगी वो आपको ले लेनी है, ठीक है। चलिए यहां से मैं इमेज ले लेता हूं और यहां से आप देख सकते हैं इसे रोटेट कर सकते हैं, जैसा भी आप लगाना चाहें अपने हिसाब से आप कर सकते हैं, ठीक है। सर्किल में लेना चाहे सर्किल में लगा सकते हैं, तो ये तो आपके ऊपर डिपेंड करता है आप कैसा चाहते हैं, ठीक है। तो अपने हिसाब से आप ले लेंगे और इसके बाद आप इसे ऐड कर देंगे, ये देखिए, ठीक है। अब ये छोटा बड़ा भी हो जाता है, इसे ऐड भी कर सकते हैं, जैसा भी आप लिखाना है, यहाँ पर लगाना है यहाँ पर लगा सकते हैं। अब ये देखिए लग चुका है इमेज, ठीक है। इसको हमने यहाँ से लॉक कर दिया, ये देखिए इसको लॉक भी कर दिया। अगर मान लीजिए इसका हमें, मान लीजिए इसके पिक्चर क्लियर कम है तो इस पर क्लिक करके पिक्चर में यहाँ पर आपको जाना है, क्लिक करना है और ये कलर फिल्टर यहाँ पर जाना है और यहाँ से पिक्चर को और भी कलर, ये देखिए कलरफुल बना सकते हैं और भी इसको आप ऐसे करके बढ़ा छोटा बड़ा कर सकते हैं, ठीक है। तो इसके इमेज को आप और भी अच्छे से कॉन्टैक्ट वगैरह बढ़ा सकते हैं। इसके बाद इसको लॉक कर दीजिए, लॉक कर देंगे तो ये आपकी इमेज लॉक हो गई, ये देखिए, ठीक है। अब यहाँ पर और भी जैसे मान लीजिए और भी इमेज ऐड करनी है, जैसे मनोज भाई की मैंने इमेज ये थी, अब यहाँ पर मैंने ऐड कर दिया, ये देखिए यहाँ पर है और ये ऐसे, तो ये अभी इधर है, तो अभी इसको क्या करना है, मुझे इधर को करना है ना, ट्रांसपेरेंट करना, तो यहाँ पर क्लिक करूंगा और यहां से मैं इसे ऐसे कर दूंगा, ठीक है। और इसके बाद ऐड कर दूंगा, ये देखिए यहां से ये लग चुका है, ये देखिए यहां से मैंने ऐड कर दिया इमेज, ठीक है। अब मैंने यहां से इमेज इसको ऐड कर दिया, ये देखिए, ठीक है, लग गई इमेज। इसको भी मैं यहां से लॉक कर देता हूं, ठीक है। देखो बेसिक चीज मैं आपको बता रहा हूं, सोचना आपको ही पड़ेगा भाई, मैं आपको हर चीज नहीं बता सकता हूं, ठीक है। अब मैं कोई भी इमेज बनाने के लिए आपको क्या करना है मैं आपको बता दूं। जैसे कोई भी इमेज बनानी है, ये रिमूव डॉट बीजी ये वेबसाइट है, इस पर आप अपलोड कर लीजिए इमेज, ठीक है। कोई भी इमेज आपको पीएनजी बनानी है, जैसे मान लीजिए ये इमेज है, इसको पीएनजी बनाना है, मैं आपको क्लिक करके दिखा देता हूं, ठीक है। जैसे मैंने सिलेक्ट किया भाई, चुटकियों में, चुटकियों में आपकी इमेज पीएनजी में बन जाती है, आपको कुछ भी नहीं करना है। ये देखिए, ये देखिए बन गई भाई, ये देखिए बन गई, इसको डाउनलोड कर लो।
ये डाउनलोड हो गई आपकी, तो इमेज चुटकियों में बन गई, तो इसका इस्तेमाल कर लेना। और साथ ही साथ जो भी आप डाउनलोड करना चाहते हैं, जैसे जो भी बटन चाहिए, कुछ भी चाहिए, बटन, यूट्यूब बटन, कुछ भी चाहिए, मोबाइल पीएनजी, कैसा भी गिफ्ट इमेज जो भी चाहिए, सब कुछ आप यहां से डाउनलोड कर सकते हैं। उसका आगे पीएनजी जरूर लगा देना, पीएनजी डाउनलोड कर देंगे तो यहां से आप कोई भी अच्छी सी इमेज ले सकते हैं और उसको ऐड भी कर सकते हैं। तो मैं गूगल से ही इमेज आपको यूज करना होता है, पिक्चर रिप्रेजेंटेशन करना होता है, ठीक है गाइस। अब देखिए मान लीजिए यहां पर बैकग्राउंड है, बैकग्राउंड आपने यहां से सेलेक्ट किया था, मान लीजिए ये बैकग्राउंड आपको नहीं चाहिए, ठीक है। अब ये बैकग्राउंड नहीं अच्छा लग रहा आपको कलर, ठीक है, तो अब आपको कोई और बैकग्राउंड करना है तो आप सारी पिक्चर यहीं से डाउनलोड कर सकते हैं। मैंने डाउनलोड किया है बैकग्राउंड, ठीक है, यहां पर बैकग्राउंड इमेज, यहां पर आप सर्च कर सकते हैं गूगल पे जाके, और यहां से बहुत सारी बैकग्राउंड इमेज मिल जाती है, कलरफुल बैकग्राउंड जो भी ये, जैसे ये बैकग्राउंड चाहिए तो इसको डाउनलोड कर सकते हैं यहां से, ठीक है। जैसे मान लीजिए ये डाउनलोड हो जाएगा तो इसको आप लगा सकते हो, ठीक है। ऐसे मैंने काफी सारे डाउनलोड करके रखी हैं। जैसे मान लीजिए मुझे बैकग्राउंड लगाना है, मान लीजिए ये इमेज बन गई, थंबनेल बना, बैकग्राउंड नहीं अच्छा लग रहा है, तो मैं बीच वाले पे क्लिक करूंगा, यहाँ इंपोर्ट पे जाऊंगा, बात समझना गौर से, ठीक है। अब मान लीजिए इंपोर्ट पे जाऊंगा और मुझे ये वाला बैकग्राउंड अच्छा लगा, ये वाला सेलेक्ट कर लिया और इसको लगा दिया। अब ये देखिए ऊपर आ गया। अब इसको पीछे ले जाना है, पीछे ले जाने के क्या करना पड़ेगा, इस पे क्लिक करो, यहां पर क्लिक करो, यहां पर क्या करना है, इस पे जाके ये एडिट वाला ऑप्शन है ना, ये वाला, इसके बाद इसको सिलेक्ट कर दो, ये देखिए कर दिया। कैसे करना है, ये वाले पे जाना है, ये वाले पे, और इसको ये वाला दबा देना है, तो ये पीछे चली गई, ये देखो इमेज, ठीक है गाइस, ये देखो पीछे चली गई। और इसके बाद यहां से इसको बढ़ा दो और इसको पीछे सेट कर दो, ये देखिए पीछे सेट हो गई। और इसके बाद इस इमेज को लॉक कर दो भाई, तो ये देखो बन गया आपका थंबनेल, ठीक है। अब जो कुछ लिखना है, अब देखिए लिखने में बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट कर जाता है गाइस। ये देखिए टेक्स्ट का ऑप्शन है, टेक्स्ट ऐड कर देंगे यहां से, ये देखिए जो भी लिखना चाहते हैं सब कुछ आप यहीं से कर सकते हो गाइस। जैसे लिखना चाहते हैं आप वर्ड, वर्ड वार, ठीक है, तो ये देखिए वर्ड वार मैंने लिख दिया यहां पर, ये वर्ड वार आ गया, ठीक है। अब देखिए यहां पर मान लीजिए ये सिंपल है अभी, ठीक है। अब इसको क्या करें, ये सारे यहां पर फीचर्स हैं, अब इनको आपको इस्तेमाल करना पड़ेगा, ठीक है। अब देखो कलर का ये है, कलर वगैरह चेंज कर सकते हैं इसका, ये देखिए हरा कर सकते हैं, जैसा भी आप चाहें ये आप यहां से कलर वगैरह सेलेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। अभी तो कलर का मैंने आपको बता दिया, ठीक है। अब मान लीजिए इसको आपको फॉन्ट स्टाइल जो होती है ये स्टाइल, इसको मोटा भी कर सकते हैं, इसको पतला भी कर सकते हैं, इसको ऐसे कर सकते हैं, ठीक है। तो ये आपके ऊपर डिपेंड करता है आप कैसे। अब देखिए फॉन्ट स्टाइल है, अब फॉन्ट पे जाते हैं, कई सारे फॉन्ट आपको मिल जाते हैं, ठीक है। तो यहां से फॉन्ट वगैरह आप ऐड कर सकते हैं, ये देखिए, ठीक है। तो काफी सारे फॉन्ट हैं, जो भी आपको पसंद आ जाता है आप वो फॉन्ट यहां से सिलेक्ट करेंगे और इसके बाद से कलर आप सिलेक्शन करके आप जैसे मान लीजिए रेड ये वाला ये देखिए बन गया। अब ये थोड़ा सा ज्यादा भद्दा लग रहा है, ठीक है, तो सॉरी गाइस थोड़ा ज्यादा हो गया, तो मैं इसको यहाँ से क्या करता हूँ, ये यहाँ से हटा देता हूँ, ठीक है। अब यह यहाँ पर आ गया और देखिए यहाँ पर कई सारे फीचर्स हैं, स्ट्रोक लगा सकते हैं, मतलब बॉर्डर लगा सकते हैं, जिस भी कलर का लगाना चाहते हैं, ब्लैक का लगाना चाहते हैं ब्लैक का बॉर्डर लगा सकते हैं, ये देखिए, ठीक है। अब इसके शैडो लगाना चाहते हैं शैडो लगा दीजिए, जो भी कलर शैडो यहां से ऑन कर दीजिए, ये देखिए शैडो लग गई। शैडो का कलर रेड जो भी चाहिए आप लगा सकते हैं, ये देखिए ठीक है। तो ये तो आपके ऊपर डिपेंड करता है आप कौन सा लगाना चाहते हैं, ठीक है। अब इसके बाद देखिए थ्री डी रोटेशन भी ऑप्शन है, ये देखिए थ्री डी में रोटेट कर सकते हैं एक्स वाई डायरेक्शन में। तो ये आपके ऊपर डिपेंड करता है आप कैसे, मैंने सारी चीजें आपको बता दी। जैसे मान लीजिए बैकग्राउंड लगाना है इसी में टेक्स्ट में, तो यहां से आप सेलेक्ट कर लेंगे, ये देखिए बैकग्राउंड भी लग जाएगा, जो भी आप बैकग्राउंड लगाएंगे ये देखिए सिलेक्ट हो जाएगा। तो गाइस ये तो आपके ऊपर डिपेंड करता है आप कैसा बनाना चाहते हैं, जैसे मैंने आपको बताया था, तो सारी चीजें आपको ऐड करनी पड़ेगी, ठीक है। अब जो भी ऐड करना है थंबनेल में टेक्स्ट ऐड करना है, ये देखिए टेक्स्ट आ गया, टेक्स्ट और भी लगा सकते हैं आप, जो भी ऐड करना है टेक्स्ट और लिख सकते हैं, ठीक है। अब देखिए ये तो मैंने टेक्स्ट आपको बता दी। अब मान लीजिए कोई स्टिकर लगाना है आपको, ठीक है, तो यहां से मैं इसे डिलीट कर, स्टिकर लगाना है, बीच में क्लिक करना है, स्टिकर का ऑप्शन है, और ये बबल देखो, ये देखो बबल मिल रहे हैं ना, ये बबल, ये माउथ में बगल वाला लगाना है, ये देखो बबल भी आपको मिल रहा है, यहाँ से बबल भी लगा सकते हैं, ऐसे रोटेट कर सकते हैं इसको, ये देखिए, ठीक है। सारी चीजें आपको मिल जाती है गाइस, यहीं से आप लिख भी सकते हो, यहाँ पर टेक्स्ट जैसे करके, यहाँ से टेक्स्ट करके जो भी लिखोगे हाई, ठीक है, हाई कर दिया, और यहां से आपने इसको यहां पर ले जाके इसको आपके कलर ए पे क्लिक करके आप यहां से इसका, मैं इसी से बनाता हूं गाइस, ठीक है, मैं इसी से बनाता हूं। ये देखो हाई कर दिया और यहां से मैंने इसे कर दिया, ये देखिए, ठीक है। तो आपको ऐसे ही बनाना है, जैसे मैंने यहाँ पर बनाया हुआ था, चलिए मैं ओपन कर देता हूं आपको, ठीक है, ओपन कर देता हूं यहां पर जैसे ये वाला, ठीक है। अब देखिए इसको मैंने यहां पर बनाया हुआ था, आपको दिखाता हूं, ठीक है। ये थोड़ा सा ऐड आएगा क्योंकि ये फ्री एप्लीकेशन है। ये देखिए अब यहां से जो मैंने बनाया हुआ था, ये देखिए ये वाला भी ऐसे ही बनाया गया है। ये देखिए अलग इमेज है, ये भी देखो अलग लगा हुआ है, ये भी देखो अलग लगा हुआ है, ये भी सींग भी अलग लगी हुई है, ये यूट्यूब भी लगा हुआ है। यूट्यूब का लोगो मैंने यूट्यूब से, गूगल से डाउनलोड किया है। ये देखिए ये सारे अलग लगे हुए हैं, ये देखिए सारी चीजें अलग लगी हुई है, ये देखिए, समझ रहे हैं आप। तो ये मैंने ऐसे ही बनाया गाइस, ये देखो बैकग्राउंड लगा हुआ है, तो सारी चीजें मैंने ऐसे ही बनाया, इसी से बनाता हूँ। ये देखो हटा दिया मैंने पूरा, तो अब देखो लग रहा है थंबनेल, नहीं लग रहा है ना, ये देखो हट गया पूरा। और इसके बाद मैं बैक करके आपको दिखाता हूं, ये देखिए बैक जैसे करूंगा पूरा वो अच्छा है, जो पहले थंबनेल था पूरा आ जाएगा, ठीक है। अब ये देखो पूरा थंबनेल आ गया, ये देखो बन गया। तो गाइस इसी तरीके से मैं थंबनेल बनाता हूं। आपको बस कलर सिलेक्शन बहुत ज्यादा जरूरी करता है दोस्तों, ये कलर, ये फॉन्ट कलर आपको बहुत ज्यादा मैटर कर जाता है गाइस, ये कलर, ठीक है। ऐसे करके आप थंबनेल बनाएंगे और इसे आप यहां से सेव कर सकते हैं। ये सेव एज इमेज, यहां पर क्लिक करके ये साइज है, यहां से सेव कर लीजिए, ये आपके फोन में सेव हो जाएगा गैलरी में, और आप इसे गैलरी से देख भी सकते हो। बात समझ गए, ये आपके गैलरी में भी आ जाएगा गाइस। तो इसी तरीके से मैं भी बनाता हूँ गाइस, और देख सकते हैं यहाँ पर ये आपकी इमेज आ जाएगी, ये देखिए, ठीक है। तो ऐसे करके आप डाउनलोड कर सकते हैं, सेव कर सकते हो। तो थंबनेल बनाने के लिए इसी ऐप का यूज करता हूं गाइस, ठीक है। अब हिंदी फॉन्ट वगैरह आप डाउनलोड कर सकते हैं वेबसाइट से, जैसे हिंदी में लिखना चाहते हैं तो हिंदी के लिए आपको काफी सारे फॉन्ट्स मिल जाते हैं जो मैंने पहले से ले रखा है, ठीक है। आप ये देखिए फॉन्ट स्टाइल जो है ये दिखा देता हूं आपको, फॉन्ट वगैरह ये आपको यहाँ पर ये काफी सारे फॉन्ट हैं जो हिंदी में, ये देखिए काली सच्चाई ऐसे करके, तो ये ऐसे करके चेंज हो जाएगा, ठीक है। तो इस तरीके के जो फॉन्ट है ये आप गूगल पे सर्च करके कि Pixellab font Hindi font style, यहां से आप डाउनलोड कर सकते हैं। जैसे आप सर्च करेंगे Pixel Lab, Pixellab Hindi font, जैसे आप सर्च करेंगे यहां से आपको काफी सारे फॉन्ट मिल जाते हैं, ठीक है। उनको आप डाउनलोड कर लीजिए और डाउनलोड करने के बाद यहां से काफी सारे फॉन्ट मिल जाते हैं, इनको आप डाउनलोड कर लीजिए, ठीक है। डाउनलोड करने के बाद आपको क्या करना होता है, यहां से मैं बता देता हूं कैसे इंपोर्ट करना होता है, ठीक है। ये प्रॉब्लम मैं सारी चीजें एक ही बार में बता देता हूं। जैसे मान लीजिए कोई फॉन्ट है, ये इस पर आपको लगाना है तो गए फॉन्ट पे गए और माई फॉन्ट पे गए। अब यहां से आपको ये फाइल यहां से क्लिक करके जहां पर आपने डाउनलोड किया वहां से आप सिलेक्ट करके ऐड कर देंगे तो वो फाइल आ जाएगी यहां पर, ठीक है, और वो फॉन्ट स्टाइल भी आ जाएगा। तो इसी तरीके से मैं थंबनेल बनाता हूं गाइस, और कसम से कह रहा हूं अगर आप ऐसा सीखना चाहते हैं ना तो ऐसे ही थंबनेल बनाना। इस ऐप की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन दे दूंगा, मैं इसी ऐप से बनाता हूं गाइस, इसी ऐप से, पिक्सल लैब से, ठीक है। ये आपको मिल जाएगी, तो इसे आप इसी से थंबनेल बना सकते हैं। आशा करता हूं आपको वीडियो काफी पसंद आई होगी। आपको सस्पेंस क्रिएट करना है, बस एक चीज समझ लेना, सस्पेंस क्रिएट कर लिया आपने यूट्यूब वीडियो में अपने थंबनेल में तो आपके चैनल के सब्सक्राइबर ऑटोमेटिक बढ़ेंगे गाइस। आपके जब तक वीडियो में क्लिक नहीं होगा तो कैसे आपको लोग सब्सक्राइब करेंगे, आपका कंटेंट कैसे देखेंगे। तो मेन फोकस वही हो जाता है, कंटेंट दिखाना। तो फाइनली मैंने आपको सारी चीजें बता दी कि मैं कैसे बनाता हूं थंबनेल, आप कैसे बना सकते हैं। फिर मिलता हूं एक और कमाल की वीडियो में। दोस्तों वीडियो पसंद है वीडियो को लाइक करें, चैनल पे नए हैं तो थोड़ा सा प्यार और सपोर्ट देके चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। फिर मिलता हूं एक और कमाल की वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।